हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल KAVINDRA BHAIYA पर। तो दोस्तों, आज हम लोग कक्षा आठ का महान व्यक्तित्व पढ़ेंगे। आज हम लोग पाठ चौबीस पढ़ेंगे। हमारे पाठ का नाम है सरोजिनी नायडू। तो आज हम लोग इस पाठ से अभ्यास प्रश्नों को देखेंगे। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। सरोजिनी नायडू अखिल भारतीय महिला परिषद की सदस्य क्यों बनी? इसका उत्तर है, सरोजिनी नायडू नारी विकास को ध्यान में रखकर महिला परिषद की सदस्य बनी। अगला प्रश्न देखते हैं दो नंबर, युवा वर्ग के प्रति सरोजिनी नायडू का क्या विश्वास था? इसका उत्तर है, युवा वर्ग के प्रति सरोजिनी नायडू का विश्वास था कि सुदृढ़ सुयोग्य युवा पीढ़ी राष्ट्र की अमूल्य निधि है। अगला प्रश्न देखते हैं तीन नंबर, इंग्लैंड में सरोजिनी के कौन-कौन से कविता संग्रह प्रकाशित हुए? तो इसका उत्तर है, इंग्लैंड में सरोजिनी के तीन कविता संग्रह प्रकाशित हुए। तो आइए दोस्तों उन तीनों कविताओं को देखते हैं। पहला है द गोल्डन थ्रेशोल्ड, दूसरा है द ब्रोकन विंग तथा तीसरा है द सेप्टर्स फ्लूट। आगे देखते हैं। आगे प्रश्न चार नंबर, राजनीति में आने के बाद सरोजिनी नायडू ने किन-किन पदों पर कार्य किया? तो आइए देखते हैं वो किन-किन पदों पर कार्य की हैं। राजनीति में आने के बाद सरोजिनी ने कई पदों पर कार्य किया। वे सन 1925 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष चुनी गईं। उन्होंने गांधी जी की दांडी यात्रा और 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया। भारत के स्वतंत्र होने पर वे उत्तर प्रदेश की राज्यपाल बनी। आगे देखते हैं प्रश्न पाँच नंबर है कि सरोजिनी नायडू किस प्रदेश की राज्यपाल थीं? तो इसका उत्तर है सरोजिनी नायडू उत्तर प्रदेश की राज्यपाल थीं। आगे देखते हैं प्रश्न छह नंबर है, सही वाक्य के सामने सही तथा गलत वाक्य के सामने गलत का निशान लगाइए। प्रश्न क नंबर है, सरोजिनी नायडू बचपन से ही कविताएँ लिखने में रुचि रखती थीं। यह सही है। अगला प्रश्न है ख नंबर, सरोजिनी नायडू का ज्यादातर समय धार्मिक कार्यों में व्यतीत होता था। यह भी यह जो है गलत है।
आगे देखते हैं, ग नंबर प्रश्न है, सरोजिनी नायडू अद्भुत वक्ता थीं, यह सही है। घ नंबर प्रश्न है, सरोजिनी नायडू का विचार था कि शिक्षित नारी अपने परिवार एवं समाज को बेहतर बना सकती है, यह सही है। अगला प्रश्न देखते हैं, सात नंबर, उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो देखिए दिया है एडमंड गास, ठीक है, रूढ़ी रूढ़ियों, परंपराओं, रीति रिवाजों और मंदमुग्ध, ठीक है, मंत्रमुग्ध। तो चलिए देखते हैं इसको सही जगह पे भरते हैं। प्रश्न का नंबर कहता है कि प्रसिद्ध साहित्यकार, यहाँ रिक्त स्थान है, ने सरोजिनी नायडू को भारतीय समाज व संस्कृति को ध्यान में रखकर कविता लिखने का सुझाव दिया। तो रिक्त स्थान पे भरेंगे एडमंड गाश, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, ख नंबर है, उनका कहना था कि देश की उन्नति के लिए, यहाँ रिक्त स्थान दिया गया है, के बोझ को उतार फेंकना होगा। तो रिक्त स्थान पे भरेंगे रूढ़ियों, परंपराओं और रीति रिवाजों। आगे देखते हैं, प्रश्न ग नंबर है, वे जब बोलना शुरू करती तो लोग उन्हें, यहाँ रिक्त स्थान है, होकर सुनते थे। तो रिक्त स्थान पे भरेंगे मंत्रमुग्ध। आगे देखते हैं, प्रश्न आठ नंबर है, सरोजिनी नायडू के व्यक्तित्व में आपके विचार से कौन सी विशेषताएं थीं? तो इसका उत्तर है, सरोजिनी नायडू के व्यक्तित्व में निम्न विशेषताएं हैं। कवित्री, गायिका, देशभक्त, मधुरभाषी, कुशल राजनीतिज्ञ और समाज सुधारक। तो दोस्तों, आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।